हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं, जानने वाले हैं, सीखने वाले हैं कि बहुत सारे ये लोग बोलते हैं ना कि हमने एक बूंद लिक्विड डाली कलर तो हमारी पूरी क्रीम मेल्ट हो गई, हमने थोड़ा सा ज़्यादा डाला तो हमारी क्रीम मेल्ट हो गई और मैंने इतना सारा व्हिप क्रीम में चॉकलेट डाल दिया है ताकि हमारा जो चॉकलेट हम केक बनाएंगे ना तो अंदर की जो फिलिंग करेंगे वो चॉकलेट वाले इससे क्रीम से करने वाले हैं। तो बिल्कुल भी नहीं पतली होगी, बिल्कुल भी मेल्ट नहीं होगी और बहुत अच्छे से मतलब बन जाती है आपकी केक। आज मैं आइसिंग भी बताने वाली हूँ कि कैसे करेंगे अगर आप ब्लैक फॉरेस्ट केक की आइसिंग करते हैं तो। तो देखिए हमने ना अच्छे से अपना बेस रख लिया, उसके ऊपर शुगर सिरप से सोक कर दिया और फिर उसके ऊपर रख दिया क्रीम। और क्रीम देखिए हमने इतनी सारी चॉकलेट उसमें डाली है, सारी चॉकलेट तो लिक्विड ही है और बिल्कुल भी क्रीम आपकी मेल्ट नहीं होगी, एकदम बिल्कुल स्टिफ क्रीम है, आप देख सकते हैं कि कैसी है। तो आप ना परफेक्ट व्हिप क्रीम पहले बनाइए, बिल्कुल भी आपकी क्रीम मेल्ट नहीं होगी। तो मैंने उसकी वीडियो अपलोड की है मेरे चैनल पे, आप ज़रूर देखिए और बहुत ही बढ़िया सी व्हिप क्रीम बन के रेडी होती है। तो आप इसमें चेरी डाल सकते हैं, टूटी फ्रूटी डाल सकते हैं, ऊपर से ढेर सारा चॉकलेट सेविंग्स डाल सकते हैं, चोको चिप्स डाल सकते हैं। तो मैंने डाल दिया, फिर उसके ऊपर रख दिया सेकेंड लेयर और फिर डाल दिया उसके ऊपर शुगर सिरप। तो शुगर सिरप किस लिए, सिर्फ पानी और चीनी का ही यूज़ किया है मैंने। आप चाहे तो चॉकलेट में भी हल्का सा दूध डाल के या फिर पानी डाल के वो भी इसके ऊपर लगा सकते हैं, बट मैंने सिर्फ पानी और चीनी का यूज़ किया है। फिर डाल दिया वापस से क्रीम, और क्रीम देखिए कितनी स्टिफ है यार, मेल्ट नहीं होगी क्रीम आपकी। आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए कि हमारी एक दो बूंद लिक्विड कलर या फिर जेल कलर डालने से क्रीम मेल्ट नहीं होती है। बस ये आपको ध्यान रखना होता है कि आपको काम फटाफट से करना है। अगर बहुत ज़्यादा टाइम लगाएंगे तो जाहिर सी बात है आपकी क्रीम मेल्ट होगी ही। बट जिसको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है तो पहले ये देख लेते हैं। यहाँ पर भी मैंने टूटी फ्रूटी और चॉकलेट ही डाला है, फिर तीसरी लेयर रख दी है, फिर करूँगी शुगर सिरप से सोक। तो अगर ज़्यादा प्रॉब्लम होती है ना तो आप ऐसा करिए, थोड़ी सी क्रीम आप निकाल के और फिर फ्रिज में रख दीजिए, बाकी के अंदर की फिलिंग और कवरिंग के लिए और फिर कुछ डिज़ाइन डेकोरेशन के लिए। इससे क्या होगा ना, आपकी वो क्रीम ऑलरेडी स्टिफ रहेगी जो आपने फ्रिज में रखी है और सारे डिज़ाइन अच्छे से आप बना पाएंगे। तो ये वाला तरीका आप अपना सकते हैं अगर बिगनर्स हैं तो, बहुत जल्दी जल्दी काम नहीं कर सकते तो। फिर देखिए मैंने अच्छे से कर लिया स्क्रैप, और स्क्रैप करके ना फिर उसके बाद मैंने स्क्रैपर पर ही लगा लिया है थोड़ा सा चॉकलेट जो हमने मेल्ट किया हुआ है। चॉकलेट मेल्ट करने के लिए सिर्फ दूध और उसमें मैंने चॉकलेट लिया है और थोड़ा सा गर्म कर दिया है, मेल्ट हो गया। तो ऐसे नॉर्मली मैंने कवर कर लिया। फिर चॉकलेट सेविंग्स मैंने पहले से बना के रखी है, आपको कुछ नहीं करना है, बस वो ग्रेटर लेना है और चॉकलेट को कद्दूकस कर देना है, फ्रिजर में रखना है, थोड़ा सेट हो जाएगी चॉकलेट, फिर अपने केक की साइड में चारों तरफ लगा दीजिए। तो आप सोच रहे होंगे चॉकलेट क्यों हमने लगाई अंदर, वो इसलिए लगाई कि अगर थोड़ी थोड़ी चॉकलेट भी अगर आप लगाएंगे ना तो कलर अगर चॉकलेटी ऑलरेडी रहेगा तो थोड़े चॉकलेट में भी आपका काम हो जाएगा, नहीं तो अदरवाइज़ अगर वाइट अंदर की आइसिंग आपकी रहेगी फिर चॉकलेट तो पूरा दिखता है बेस अंदर से वाइट वाइट, इसलिए आप ये ट्राई कर सकते हैं ऐसे। तो मैंने बीच में भी चॉकलेट डाल दी और फिर अभी लगा दूँगी मैं चेरी। आप यहाँ पे जो चॉकलेट वाली बॉल्स आते हैं वो भी लगा सकते हैं।
तो गाइज़ अगर ऐसी छोटी छोटी वीडियो आपको देखनी हो, हर बार कुछ नई चीज़ें जाननी हो, सीखनी हो ना, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे करके क्लिक करिएगा ताकि मेरी वीडियो की सारी नोटिफिकेशन मिले और आप मेरी वीडियो सबसे पहले देख पाएँ। तो ये देखिए मैंने लिया है सिल्वर स्प्रे, हल्का हल्का सा चॉकलेट के ऊपर मैं लगाऊंगी, इसे स्प्रे करूँगी, बहुत ही खूबसूरत सा शाइन आता है, बहुत ही सुंदर दिखता है। तो आप ये ट्राई कर सकते हैं। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है या फेसबुक पे तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर फॉलो कर लीजिए।